हेलो डियर फ्रेंड्स, नमस्ते। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो में हम पुराने बेकार पड़े पिलो कवर का इस्तेमाल करके बहुत ही कमाल के आइडिया बना के हम रेडी करेंगे फ्रेंड्स। तो सबसे पहले तो देखिए, आपके पास जो भी पुराना बेकार पिलो कवर है उसको आप इस तरीके से उसकी सिलाई आपको खोल लेना है। कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, बेडशीट हमारी ख़राब हो जाती है और पिलो कवर जो हैं वो देखिए अच्छे रहते हैं तो उनको फेंकने का मन भी नहीं होता है। तो आज के वीडियो में हम पिलो कवर से बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें देखिए, यूजफुल सी चीज़ें हम बना के रेडी करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने पिलो कवर से कपड़े को कट कर लिया है। 11 इंच इसकी हमको चौड़ाई रखना है और 14 इंच इसकी हमको लंबाई रखना है। अब इसी साइज पे देखिए मैंने दो पीस पिलो कवर से कट किए हैं और दो पीस मैंने प्लास्टिक की जो बोरी होती है उसको भी मैंने कट कर लिया है। और यदि आपके पास प्लास्टिक की बोरी नहीं है तो आप यहाँ पे देखिए फोम सीट का भी आप यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने दोनों पीस को इस तरीके से क्विल्टिंग करके रेडी कर लिया है। तो इनकी लंबाई चौड़ाई देखिए मैं बता देती हूँ, 11 इंच इसकी चौड़ाई है और 14 इंच इसकी लंबाई है। तो दो पीस हमने कपड़े के यहाँ रेडी कर लिए हैं। अब 14 इंच लंबी हमको यहाँ पे चेन लेना है और चेन पे देखिए मैंने रनर डाल के रेडी कर लिया था। अभी मैं रनर को देखिए निकाल देती हूँ और इस तरफ से देखिए मैं रनर को पहले डाल के रेडी कर लूँगी। और रनर को लगाना देखिए बहुत ही इजी होता है। बस इस तरीके से देखिए दोनों तरफ से हमको फंसाना होता है रनर को और बहुत ही आसानी से रनर हमारा देखिए लग के रेडी हो जाता है। अब चेन को देखिए कपड़े के ऊपर इस तरीके से हमको उल्टा करके रखना है और ये यहाँ पे मैंने 14 इंच लंबी मैंने चेन ली है और इस तरीके से देखिए एक सिलाई हमने लगा ली है। अब यहाँ पे देखिए इन्हीं के साइज पे मैंने जिस साइज पे हमने ये कपड़े को देखिए रेडी किया था उसी साइज पे मैंने यहाँ पे देखिए साड़ी के कपड़े से भी यहाँ पे मैंने कपड़े को कट कर लिया है। और देखिए एक साइड की चेन मैंने खोल के अलग कर ली है अभी। अब देखिए चेन के ऊपर हमको यहाँ पे देखिए मैंने साड़ी का कपड़ा यहाँ पे रख रही हूँ। आपके पास जो भी पुराना कपड़ा है आप उसका यूज यहाँ पे कर सकते हैं फ्रेंड्स। अब ये देखिए इसको इस तरह तरह से हम अंदर की तरफ पलटेंगे और एक बार हम ऊपर की तरफ देखिए किनारे किनारे पे पूरा टॉप सिलाई लगा के इसको रेडी कर लेंगे। इस तरीके से देखिए हमारी चेन बहुत ही फिनिशिंग से लग के रेडी हो जाती है। तो इस तरीके से एक पीस हमने रेडी कर लिया है। अब ये देखिए दूसरा वाला जो पीस है कपड़े का उसको भी हम रेडी कर लेंगे। चेन को इस तरीके से देखिए उल्टा करते हुए रखना है और एक सिलाई हम लगा लेंगे। फिर देखिए मैंने इस पे भी लगाने के लिए यहाँ पे साड़ी का कपड़ा मैंने कट कर लिया है और चेन के ऊपर इस तरीके से देखिए कपड़े को हम रखेंगे और एक सिलाई हम लगा लेंगे और फिर साड़ी के कपड़े को देखिए अंदर की तरफ पलटते हुए हमको यहाँ पे टॉप सिलाई लगाना है। अब जो भी धागे वगैरह रहते हैं वो हमारी चेन पे बिल्कुल भी नहीं फंसेंगे और बिल्कुल देखिए अच्छे से फिनिशिंग के साथ हमारी चेन यहाँ पे लग के रेडी होगी।
अब जो भी देखिए नीचे वाला जो कपड़ा एक्स्ट्रा है उसको देखिए हम इस तरीके से कट करके निकाल देंगे दोनों पीस से। तो इस तरीके से यहाँ पे दो पीस हमने देखिए रेडी कर लिए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स नीचे की तरफ भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा है तो इसको भी हम कट कर देते हैं। और बहुत ही प्यारा सा देखिए organizer हम आज बना के रेडी करेंगे। तो ये दूसरा वाला पीस से भी देखिए जो भी कपड़ा जो एक्स्ट्रा है उसको भी हम कट कर लेंगे। और इस तरीके के जो storage बॉक्स होते हैं, पाउच होते हैं मार्केट में बहुत ही महंगे मिलते हैं। तो बिल्कुल फ्री पे आप देखिए मार्केट में मिलने वाली चीज़ों को आप घर पे बना सकते हैं और बिना कोई खर्च के। सिर्फ आपको एक यहाँ पे चेन लेनी है और बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आप घर पे बना के रेडी कर सकते हैं। अब देखिए इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स अब हमको रनर यहाँ पे लगाना है। एक बार मैंने रनर को पहले लगा लिया था पर फिर मैंने देखिए निकाल दिया था और अब हमको इस तरीके से रनर लगाएंगे हम। अब यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये रेडी है। अब देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हम यहाँ पे हमको एक सिलाई लगानी है नीचे की तरफ, तो इसको हम जोड़ के देखिए इस तरीके से रेडी कर लेंगे। और ये देखिए जो साड़ी का जो मैंने अंदर की तरफ ये जो अस्तर लगाया था तो यहाँ पे हमको बीच पे थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए हमको सिलाई लगानी है। तो ये देखिए थोड़ा सा इस तरफ हम सिलाई लगा लेंगे नीचे की तरफ। अब बीच पे थोड़ी सी जगह हम छोड़ेंगे और फिर ये देखिए यहाँ से थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए हम फिर यहाँ से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो इस तरीके से हम दोनों तरफ सिलाई लगा के इनको जोड़ के हम रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सिलाई इस तरीके से लगा ली है। अब ये देखिए जैसे मैं इनको फोल्ड कर रही हूँ फ्रेंड्स वैसे ही देखिए इनको हमको फोल्ड करना है। तो इस तरीके से सेट कर लेंगे हम बीच सेंटर से बीच सेंटर को मिलाते हुए। ये कपड़े को मैंने देखिए दोनों पीस के कपड़ों को अच्छे से मैंने सेट कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे किनारे पे हम सिलाई लगा देंगे। तो एक तरफ देखिए हमने सिलाई लगा ली, अब दूसरी तरफ भी हम सिलाई लगा लेंगे और बीच में देखिए यहाँ पे थोड़ी सी जगह हमने पहले छोड़ी थी जहाँ से हम इसको पलट के हम रेडी करेंगे। अब यहाँ पे भी इस तरफ भी देखिए हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से देखिए दोनों तरफ हमने सिलाई लगा ली। अब यहाँ पे देखिए हमको कपड़े की या फिर शॉपिंग बैग से पट्टी कट कर लेना है एक इंच चौड़ी, और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको पहले कट कर देंगे और फिर देखिए हम यहाँ पे पाइपिंग लगा के इसको कंप्लीट करेंगे। तो जैसे एक तरफ हम पाइपिंग लगा रहे हैं वैसे हम दूसरी तरफ भी देखिए इसको पाइपिंग लगा के इस तरीके से हमको रेडी कर लेना है। पहले जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा रहता है, चेन है, उसको हम कट कर देंगे और फिर ये देखिए फ्रेंड्स हम इस तरीके से पाइपिंग से इसको फिनिश कर लेंगे।
दोनों तरफ से देखिए पाइपिंग लगा के मैंने इसको रेडी कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, चारों तरफ किनारों पे हमको दो इंच बाई दो इंच का इस तरीके से देखिए बॉक्स बना के रेडी करना है। तो जैसे ये देखिए मैं निशान लगा रही हूँ, वैसे ही चारों तरफ हमको दो इंच बाई दो इंच का इस तरीके से देखिए बॉक्स बनाना है। और फिर ये जो बॉक्स हमने बनाए हैं उनको इस तरीके से देखिए हम कट कर देंगे। तो चारों तरफ देखिए इसी तरीके से हम कटिंग कर लेंगे तो हमारे ये जो कॉर्नर है वो कट हो जाएंगे। अब ये लास्ट वाला कॉर्नर भी देखिए हम कट कर लेते हैं। और इस पाउच को बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही फिनिशिंग से ये पाउच आपका बन के रेडी हो जाता है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से कॉर्नर को पकड़ते हुए हमको सिलाई लगानी। तो देखिए जो साड़ी का कपड़ा है उस पर अभी हमको सिलाई नहीं लगानी है। ये देखिए जो हमारा ये जो क्विल्टेड पीस था उस पर हमको ये कॉर्नर को पकड़ते हुए इस तरीके से देखिए कॉर्नर पे सिलाई लगानी है। तो सिर्फ ये देखिए इस तरीके से जैसे मैं सिलाई लगा रही हूँ बस वैसे ही आप सिलाई लगा लीजिएगा, बहुत ही आसानी से आपकी सिलाई लग जाएगी। और चारों तरफ देखिए ऐसे ही ये कॉर्नर को पकड़ते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। और ये जो अंदर हमने जो साड़ी का कपड़ा लगाया था उस पर हम सिलाई बाद पे लगाएंगे, पहले इस पे हम सिलाई लगा लेंगे। चारों तरफ देखिए फ्रेंड्स, कॉर्नर पे मैंने सिलाई लगा ली है और ये जो साड़ी का कपड़ा था उसके कॉर्नर पे मैंने सिलाई नहीं लगाई है। अब जहाँ से देखिए बीच पे हमने थोड़ी सी जगह छोड़ी थी वहाँ से इसको हमको पलट के रेडी कर लेना है। ये देखिए धीरे धीरे आराम आराम से पलटिएगा, आसानी से देखिए इस तरीके से ये आपका पलट के रेडी हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए थोड़ा सा यहाँ पे अब ये जो कॉर्नर हैं इनको इस तरीके से हम सेट करेंगे और एक बार हम और सिलाई लगा लेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए चारों तरफ हमको इस तरीके से ये कॉर्नर पे सिलाई लगा लेना है और फिर ये जो चारों कॉर्नर जो हैं हमारे उन पे हमको पाइपिंग लगा के इसको हमको रेडी कर लेना है। और जहाँ से इसको हमने पलट के रेडी किया था तो वहाँ पे जो हमारी थोड़ी सी जो खुली खुली जगह रह गई है वहाँ पे भी हम सिलाई लगा के इसको देखिए बंद कर देंगे। तो इस तरीके से हमारा ये storage bag फिनिशिंग के साथ देखिए बन के रेडी हो जाता है। और इस पे आप अपनी छोटी-छोटी ज़रूरी चीज़ें, मेकअप की चीज़ें, छोटे-छोटे जो कपड़े होते हैं उनको भी आप इस पे स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने इसको पूरा रेडी कर लिया है पाइपिंग लगा के। अब इसको हम देखिए पलट लेते हैं और इसके जो कॉर्नर हैं उनको अच्छी तरीके से देखिए हम यहाँ पे इस तरीके से सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मार्केट में मिलने वाला इस तरीके का storage bag देखिए हमने घर पर ही बना के रेडी कर लिया है, बिल्कुल फ्री पे। किसी भी पुराने बेकार कपड़े से आप इस तरीके का storage bag बना सकते हैं।
इससे छोटे साइज़ पे भी आप इसको बना के रेडी कर सकते हैं और बड़े साइज़ पे भी आप इसको, इस storage bag को बना सकते हैं। अब मेरे पास ये देखिए एक लटकन पड़ी हुई थी तो यहाँ चैन पे हम इसको लगा देंगे। तो यहाँ पे आप देखिए सिलाई का सामान इस पे स्टोर कर सकते हैं, मेकअप का सामान आप इस पे रख सकते हैं। ट्रैवल वगैरह पे जाते हैं तो ट्रैवल वगैरह पे भी आप इस बैग का यूज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। तो ये वाला आइडिया भी आपको बहुत ही पसंद आएगा फ्रेंड्स। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे मैंने एक शॉपिंग बैग को कट कर लिया है और पिलो कवर से मैंने कपड़े को कट कर लिया है। तो इसकी देखिए चौड़ाई है बारह इंच और लंबाई हमको रखना है सोलह इंच और क्विल्ट करके हमको इसको रेडी कर लेना है। तो सबसे पहले तो देखिए चारों तरफ हम इसकी सिलाई लगा लेंगे और पहले जैसे हमने क्विल्ट करके कपड़े को रेडी किया था बीच बीच पे सिलाई लगा के, वैसे ही फिर हम इसको देखिए बीच बीच पे सिलाई लगा के क्विल्टिंग करके हम इसकी रेडी कर लेंगे। क्विल्टिंग करने से क्या होता है फ्रेंड्स, कपड़े और जो हमारा अस्तर होता है या फिर शॉपिंग बैग आप या प्लास्टिक की बोरी जो भी यूज करते हैं तो कपड़े जो होते हैं आपस में देखिए अच्छे से अटैच हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने क्विल्टिंग करके रेडी कर ली है। अब एक ट्रांसपेरेंट शीट हमको लेना है। इसकी लंबाई है पंद्रह इंच और चौड़ाई है बारह इंच। अब यहाँ पे दो इंच चौड़ी और तेरह इंच लंबी हमको एक पट्टी कट कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इस पट्टी को इस तरीके से डबल करते हुए इस ट्रांसपेरेंट शीट के ऊपर रखना है। तो बारह इंच वाली जो साइड थी वहाँ पे मैंने ट्रांसपेरेंट शीट को इस तरीके से फोल्ड करते हुए देखिए रखा है और डबल करते हुए सिलाई लगा ली है। और फिर देखिए इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए हमको पाइपिंग बना के यहाँ पे रेडी करना है। ये देखिए तो इस तरीके से देखिए पूरा एक सिलाई हम लगा लेंगे तो हमारी यहाँ पे देखिए इस तरीके से पाइपिंग बन जाएगी। अब हमको यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स चेन लेना है, तेरह इंच लंबी आप चेन ले लीजिएगा और चेन पे मैंने रनर डाल के रेडी कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे इस तरीके से चेन के ऊपर चेन को मैंने सीधा रखा है और चेन के ऊपर हमको ये देखिए जो ट्रांसपेरेंट शीट को जो पाइपिंग बना के रेडी करी थी उसको इस तरीके से रखते हुए हम एक सिलाई लगा लेंगे। अब ये देखिए जो दूसरा वाला जो कपड़े का जो सिंगल पीस हमने जो रेडी किया था उसको देखिए चेन के ऊपर रखना है इस तरीके से और एक सिलाई हम यहाँ पे देखिए लगा लेंगे पूरा नीचे तक। तो इस तरीके से देखिए एक सिलाई हमको लगाना है और फिर पलटते हुए यहाँ पर हमको टॉप सिलाई लगा के रेडी करना है। अब इसको इस तरीके से पलटेंगे और जो भी कपड़ा है उसको देखिए अंदर की तरफ हम फोल्ड करेंगे और फिर एक बार पूरा सिलाई हम लगा लेंगे। तो इस तरीके से ये रेडी हो गया। अब देखिए इस तरीके से हमको इसको सेट करना है। ऊपर की तरफ से देखिए एक इंच मैंने इस तरीके से जैसे रखा है फोल्ड करते हुए वैसे ही देखिए ऊपर की तरफ से हमको रखना है। तो नीचे की तरफ देखिए एक दो इंच हमारी ट्रांसपेरेंट शीट एक्स्ट्रा हो जाएगी, उसको कट कर देंगे हम। अब इसको देखिए चारों तरफ से हमको पिनअप कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से सेट मैंने कर लिया है, चारों तरफ से मैंने पिनअप लगा कर लिया है इसको।
अब यहाँ पे देखिए इसके तीनों तरफ हम सिलाई लगा लेंगे। और बहुत से लोग ऐसे होते हैं फ्रेंड्स जिनकी सिलाई मशीन देखिए ट्रांसपेरेंट शीट के ऊपर नहीं चलती है, तो आप देखिए कागज़ का भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं, न्यूज़पेपर का, या फिर देखिए आपके पास यदि शॉपिंग बैग पड़े हैं तो ट्रांसपेरेंट शीट के ऊपर आपको देखिए इस तरीके से शॉपिंग बैग की पट्टी रखना है और फिर उसके ऊपर आपको सिलाई करना है, तो आपकी सिलाई जो है वो आसानी से हो जाएगी। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको ना अच्छी वाली ट्रांसपेरेंट शीट यूज करना है। और देखिए तीनों तरफ से हमने इस पर सिलाई लगा ली। अब यहाँ पे देखिए शॉपिंग बैग की लंबी लंबी पट्टियाँ लेंगे और तीनों तरफ से देखिए हम यहाँ पे पाइपिंग से इसको इस तरीके से लगा के पूरा रेडी कर लेंगे, जिससे जो भी धागे वगैरह है वो नहीं निकलेंगे। अब इसको हम देखिए सीधा कर लेते हैं तो ये आपका बहुत ही प्यारा सा देखिए पुराने बेकार कपड़े से बहुत ही प्यारा सा यूजफुल सा देखिए कवर यहाँ पे बन के रेडी हो गया है। आप इस पे बच्चों के कपड़े रख सकते हैं, लाचा स्टोर कर सकते हैं, दुपट्टा स्टोर करके आप इस पे रख सकते हैं। और इसको मैंने बनाया है साड़ी रखने के लिए। तो इस बैग को सबसे पहले तो आप देखिए बहुत से तरीक़ों से आप इसको यूज कर सकते हैं। तो इस पे देखिए साड़ी को बैग के साइज पे हमको पहले फोल्ड करना है और फिर इस पे देखिए आप साड़ी रख सकते हैं, ब्लाउज़ रख सकते हैं, मैचिंग का पेटीकोट आप इस पे स्टोर करके रख सकते हैं। इसका साइज भी बहुत ही अच्छा है देखिए। तो इस तरीके से आप बहुत सारे storage bag, साड़ी रखने के लिए बैग आप बना सकते हैं फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। तो ये वाला आइडिया भी आपको बहुत ही पसंद आएगा। यहाँ पे देखिए मैंने पिलो कवर को कट कर लिया है, बारह इंच मैंने लंबाई रखी है और बारह इंच मैंने चौड़ाई रखी है। और इसी साइज पे देखिए मैंने साड़ी का कपड़ा भी मैंने कट किया है। नीचे साड़ी का कपड़ा रखेंगे, बीच में हम प्लास्टिक की बोरी रखेंगे और ऊपर पिलो कवर का कपड़ा रखेंगे और चारों तरफ से देखिए इस पे सिलाई लगा के क्विल्ट करके हम रेडी कर लेंगे। अब इसी साइज पे देखिए मैंने एक ट्रांसपेरेंट शीट को भी मैंने यहाँ पे कट कर लिया है सेम साइज पे। तो इस तरीके से देखिए ये दो पीस हमारे रेडी हैं। अब देखिए फ्रेंड्स इसको बड़ा छोटा कट नहीं करना है हमको, जिस साइज पे हमने पहले कपड़े को कट किया था उसी साइज पे मैंने ट्रांसपेरेंट शीट को भी कट किया है और तेरह इंच लंबी हमको यहाँ पे चेन लेना है। अब ये जो ट्रांसपेरेंट शीट थी उसको बीच से हम देखिए कट कर देंगे इस तरीके से। तो दो पीस हमारे यहाँ पे रेडी हो गए हैं। अब सबसे पहले तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए दो तीन इंच चौड़ी और लंबी दो पट्टियाँ हमको लेना है। तेरह इंच लंबी पट्टी हम लेंगे और तीन इंच चौड़ी, ढाई इंच चौड़ी आप पाइपिंग बनाने के लिए पट्टी ले सकते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए इस पट्टी को इस तरीके से डबल करते हुए हमको रखना है ट्रांसपेरेंट शीट के ऊपर और एक सिलाई पहले हम लगा लेंगे। तो दोनों पीस पे पहले देखिए हमको यहाँ पे सिलाई लगा लेना है। तो इस पे भी पहले हम सिलाई लगा लेते हैं। और यहाँ पे देखिए हमको ना पाइपिंग बनाना है जिससे कि जो हमारा ये जो बैग है बहुत ही प्यारा सा बन के रेडी होगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए हमको यहाँ पे पाइपिंग बना के रेडी करना है।
तो यहाँ पे देखिए ये एक पे मैंने जैसे पाइपिंग बनाई है वैसे ही दूसरे वाले पे भी हम पाइपिंग बना के रेडी कर लेते हैं। तो दोनों पीस हमारे यहाँ पे देखिए रेडी हो गए हैं। इसी तरीके से इसको रेडी करना है, या फिर आपके पास लेस वगैरह है तो आप लेस भी लगा सकते हैं। अब चेन को सीधा रखना है और उसके ऊपर देखिए इस तरीके से ये ट्रांसपेरेंट शीट को हम इस तरीके से रखेंगे और एक सिलाई लगा लेंगे। अब ये दूसरा वाला जो पीस था ट्रांसपेरेंट शीट वाला उसको भी रखेंगे और दूसरी तरफ से रखते हुए देखिए सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमारी देखिए चेन बहुत ही फिनिशिंग से और बहुत ही आसान तरीके से लग के रेडी हो जाती है। तो यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा चेन थी वो मैंने देखिए कट कर दिया है। अब इसकी लंबाई चौड़ाई बारह इंच बाई बारह इंच है। अब देखिए नीचे मैंने कपड़े को रखा है और उसके ऊपर मैंने ये जो ट्रांसपेरेंट शीट थी उसको उल्टा करते हुए रखा है और चारों तरफ से देखिए हम इसको पिनअप कर लेंगे। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, पिनअप करने से पहले यहाँ पे हमको एक पट्टी बना के रेडी करनी है। देखिए तो यहाँ पे दस इंच लंबी और चार इंच चौड़ी मैंने पट्टी ली है और उसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए हमको एक पट्टी यहाँ पे बना के रेडी करना है सबसे पहले तो। अब हम यहाँ देखिए इसके चारों तरफ पहले हम सिलाई लगा देते हैं। तो देखिए चारों तरफ पहले हम इसके सिलाई लगा लेंगे। चारों तरफ से सिलाई लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा देखिए कपड़ा है उसको हमको कट कर देना है। अब यहाँ पे लेना है हमको पट्टियाँ शॉपिंग बैग से। देखिए मैंने बहुत सारी पट्टियाँ कट कर ली है, या फिर आप देखिए कपड़े से भी पाइपिंग लगा के आप इसको रेडी कर सकते हैं। शॉपिंग बैग से ना फ्रेंड्स बहुत ही जल्दी जल्दी पाइपिंग लग के हमारी रेडी हो जाती है। तो या फिर आप देखिए मैचिंग के कपड़े से भी यहाँ पे आप चारों तरफ पाइपिंग लगा सकते हैं। तो मैंने चारों तरफ इसको देखिए पाइपिंग लगा के रेडी कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए दो इंच बाई दो इंच का हमको यहाँ पे बॉक्स बनाना है। तो यहाँ पे देखिए किनारे से सिलाई को छोड़ते हुए मैंने यहाँ पे दो इंच बाई दो इंच के ये बॉक्स बनाए हैं। तो चारों तरफ ये जो बॉक्स हमने बनाए हैं उनको इस तरीके से देखिए हम कट कर लेंगे अब। तो यहाँ पे देखिए एक साइड पे हमको इसके कॉर्नर को देखिए सिलाई लगाना है पहले हमको, ये देखिए। तो पहले हम यहाँ पे देखिए एक कॉर्नर को सिलाई लगा लेंगे। बहुत ही आसान है, इस तरीके से पकड़ते हुए आपकी सिलाई लग जाएगी। तो ये वाला कॉर्नर देखिए हमने सिलाई लगा लिया और फिर इस पे भी हम सिलाई लगा लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए इसको इस तरीके से सेट करते हुए हम आराम से सिलाई लगाएंगे। बहुत ही आराम से आसानी से आपकी सिलाई लग जाएगी। देखिए आप धीरे-धीरे सिलाई लगाइएगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये जो पट्टी हमने बना के रेडी करी थी, तो एक तरफ हम ये पट्टी बना लगा के रेडी करेंगे। तो इस तरीके से देखिए बीच सेंटर पे, ये जो कॉर्नर का ये जो बीच सेंटर है उस पे हमको इस तरीके से पट्टी को रखना है और सिलाई लगा लेंगे हम। तो यहाँ पे देखिए, यदि आपकी सिलाई मशीन पे ट्रांसपेरेंट शीट पे सिलाई नहीं होती है फ्रेंड्स, तो आप न्यूज़पेपर को रख के सिलाई लगा सकते हैं, आपकी आसानी से सिलाई हो जाएगी। और दो इंच यहाँ पे देखिए एक्स्ट्रा पट्टी थी तो मैंने कट कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए इस तरफ भी बीच सेंटर पे पट्टी को रखते हुए हम यहाँ पे भी देखिए सिलाई लगा लेंगे। तो बहुत ही प्यारा सा ये आपका देखिए बैग बन के यहाँ पे रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। इसको आप कहीं पे भी ना हैंग भी कर सकते हैं ऊपर। और जैसे मैंने इस साइज पे बनाया है, छोटे साइज पे, आप इसको बड़े साइज पे भी बना सकते हैं। अब ये देखिए चारों तरफ से ये जो कॉर्नर हैं उन पे इस तरीके से हम पाइपिंग लगा लेंगे, जिससे कि जो भी धागे वगैरह हैं वो बिल्कुल भी देखिए निकलेंगे नहीं और बहुत ही फिनिशिंग से आपका ये बैग बन के रेडी होगा और लंबे टाइम तक चलेगा। तो चारों तरफ देखिए मैंने इस तरीके से लगा लिया है, अब कोई भी धागे वगैरह नहीं निकलेंगे। अब इसके जो चारों कॉर्नर हैं उनको अच्छी तरीके से देखिए इस तरीके से निकाल के हम सेट कर लेंगे। तो इस बैग पे आप देखिए मेकअप की चीज़ें रख सकते हैं और पेंसिल वगैरह आप इस पे स्टोर करके रख सकते हैं। मेकअप की चीज़ें, पेंसिल, आप इस पे छोटे-मोटे कपड़े, बहुत सी चीज़ें आप इस पे स्टोर करके रख सकते हैं। इसका यूज आप अपने हिसाब से कर सकते हैं फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो आपको पसंद आई होगी फ्रेंड्स तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन करिएगा। मिलेंगे जल्दी एक नए वीडियो में।